इस देश में अल्पसंख्यक समुदायों से नफरत करने वाले इस देश के तथाकथित जो ठेकेदार है दोस्तों, जो इस देश की कमान अपने हाथ में लेना चाहते हैं, वो अल्पसंख्यकों पर हमला करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। चाहे फिर वो बॉलीवुड का बड़े से बड़ा अभिनेता ही क्यों ना हो, अगर वो अल्पसंख्यक समुदाय से है, यानी वो मुसलमान है, तो उनके ऊपर भी तरह तरह की तोहमतें लगाई जाएगी। लेकिन वहीं अगर वही शख्स कोई बढ़िया काम कर दे, कोई नेक काम करे, तो ना तो उस खबर को कवरेज मिलेगी ज्यादा और ना ही उस खबर की चर्चा अंधभक्तों के बीच होगी, क्योंकि अंधभक्तों के बीच ऐसी खबरों से सन्नाटा छा जाता है दोस्तों, जो कि इस खबर से छा गया है। जी हाँ, शाहरुख खान की हम बात कर रहे हैं। शाहरुख खान के फाउंडेशन ने जो कर दिखाया है दोस्तों, उससे इस वक्त अंधभक्तों के गलियारों में सन्नाटा छाया हुआ है। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं The Nation. दोस्तों, शाहरुख खान ने एक ऐसा काम कर दिया है जिससे एक बार फिर उनको ना सिर्फ फिल्मी जगत में किंग खान के नाम से देखा जा रहा है, बल्कि असली जिंदगी में भी किंग खान के नाम से नवाजा जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, शाहरुख खान ने एक बहुचर्चित विवाद में देखिए दोस्तों, उस पीड़ित महिला, उस पीड़ित महिला के, उस पीड़ित लड़की के पूरे परिवार की मदद की है। मैं बात कर रही हूं दिल्ली के कंझावला इलाके में अंजलि की मौत की बात कर रही हूं दोस्तों। जिस तरह से पांच कार सवारों ने, जिसमें आठ आरोपी अभी तक गिरफ्तार किए जा चुके हैं, लगभग पांच कार सवारों ने जिस तरह से एक लड़की को गाड़ी तले रौंद दिया, ये जानकर भी कि लड़की गाड़ी के नीचे फंसी है, उस पूरे केस को अभी भी दिल्ली पुलिस अपनी कहानियों के जरिए दबाने का प्रयास कर रही है। लेकिन फिर भी उस पूरे मामले में परिवार की तरफ कोई नहीं निहार रहा कि परिवार अब क्या करेगा, परिवार का पालन पोषण कैसे होगा। वो अंजलि की माता श्री ये बात कह चुकी है कि वो बीमार रहती हैं और अंजलि जो थी उनके परिवार में इकलौती थी कमाने वाली, ऐसे में अभी इस वक्त उनके पास कमाई का कोई जरिया नहीं है जिसके जरिए वो अपनी गुजर बसर कर सके। अब इस मामले में शाहरुख खान के मीर फाउंडेशन ने दोस्तों अंजलि के परिवार की मदद की है, ये खबर सामने आ रही है। स्क्रीन पर देखिए, आपको इस वक्त मैं खबर दिखा रही हूं आज तक की, जिस खबर के मुताबिक अंजलि की परिवार की मदद मीर फाउंडेशन ने की है। मीर फाउंडेशन जो कि शाहरुख खान का, का ही एक फाउंडेशन है दोस्तों, उसने मदद की है। शाहरुख खान ने अंधभक्तों को इस पूरी खबर के जरिए करारा तमाचा मारा है, थप्पड़ जड़ा है, जो साफ तौर पर देखा जा सकता है। देखिए, दिल्ली में अंजलि के साथ दर्दनाक हादसा हुआ, बीजेपी नेता का नाम शामिल आया, सामने आया और बीजेपी नेता के नाम सामने आते ही किस तरह से लगातार लाग लपेट शुरू हो गई, सब जानते हैं दोस्तों। किस तरह से दिल्ली पुलिस की लापरवाही सामने आई वो भी जगजाहिर हो गई है। तो शाहरुख खान ने अपनी मीर फाउंडेशन के जरिए अंजलि के परिवार की आर्थिक तौर पर मदद की है। अंजलि अपने घर में कमाने वाली इकलौती थी, उसके घर में उसकी माँ और बहन भाई हैं। शाहरुख खान के मीर फाउंडेशन ने पीड़िता की माँ के इलाज में मदद करने आ, करने की बात कही है। साथ ही अंजलि के भाई बहनों को भी मदद दी जाएगी, ऐसा बताया गया है। तो जाहिर सी बात है देखिए कि परिवार में इकलौती थी कमाने वाली और लगातार देखिए दिल्ली सरकार ने भी अंजलि के परिवार की मदद की। क्या मदद की वो आगे बताऊंगी, लेकिन मीर फाउंडेशन जो कि शाहरुख खान का फाउंडेशन है दोस्तों, वो सीधा संपर्क उन्होंने अंजलि के परिवार से किया और अंजलि के मामा ने इस बात की पुष्टि की है कि मीर फाउंडेशन ने हमारी मदद की है। साथ ही मीर फाउंडेशन के जो प्रवक्ता हैं उन्होंने भी इस बात की पुष्टि की है कि हाँ, हमने अंजलि के परिवार को मदद की है, लेकिन जितनी राशि की मदद की गई है दोस्तों उसका खुलासा नहीं किया गया है। देखिए जाहिर तौर पर अगर आप किसी की मदद कर रहे हैं तो आप उसकी मदद को जताइए मत कि आपने इतने लाख की मदद कर दी, आपने इतने करोड़ की मदद कर दी, आपने इतने अरबों की मदद कर दी, ये जताइए मत। और शायद इसी चीज में शाहरुख खान विश्वास रखते हैं और यही शायद कारण है दोस्तों कि राशि का खुलासा होने से साफ तौर पर मना किया गया। परिवार ने भी मीडिया से बातचीत में राशि का खुलासा नहीं किया और ना ही मीर फाउंडेशन की तरफ से राशि का खुलासा किया गया कि कितनी राशि परिवार को मुहैया करवाई गई है या कितनी राशि आगे आने वाले समय में परिवार में अंजलि के जितने भाई बहन हैं उनकी पढ़ाई में लगाई जाएगी। हालांकि मदद की जाएगी, इस बात का पूरी तरीके से आश्वासन दिया गया है। तो आप बताइए आप कि ये वही शाहरुख खान है दोस्तों जिनका अंधभक्तों ने बॉयकॉट ट्रेंड चलाया हुआ है, जिनको बॉयकॉट किया जा रहा है सिर्फ और सिर्फ इसलिए क्योंकि नाम के पीछे खान लगता है और नाम है शाहरुख। जी हाँ दोस्तों, किंग खान, बादशाह, बॉलीवुड के बादशाह जिनको कहा जाता है और जिन्होंने इस देश की, मतलब आप समझ लीजिए कि इस देश का नाम हर वक्त रोशन किया, वो किंग खान ट्रोलर्स के बीच घिरे हुए हैं, अंधभक्तों के बीच घिरे हुए हैं, सिर्फ इसलिए क्योंकि जो फिल्म लाए उसका जो गाना वायरल हुआ उस गाने से ट्रोलर गैंग जो है, आप कह सकते हैं जो बॉयकॉट गैंग है, उनकी भावनाएं आहत हो गई और इसीलिए उन्होंने विरोध प्रदर्शन करना शुरू कर दिया शाहरुख खान की फिल्म पठान के लिए। दोस्तों उनकी फिल्म का विरोध किया जा रहा है जो कि 25 जनवरी को रिलीज होने वाली है, 26 जनवरी से एक दिन पहले रिलीज होने वाली है। तो आप सोचिए कि क्या इस पूरे मामले में कोई भाजपा का नेता अभी तक अंजलि के परिवार की मदद करने के लिए सामने आया है, या फिर केंद्र सरकार की तरफ से कोई मंत्री का बयान ये सामने आया हो कि चलिए अंजलि के परिवार की मदद करते हैं, या फिर आप मान लीजिए मध्य प्रदेश के जो गृह मंत्री साहब हैं नरोत्तम मिश्रा जी, उन्होंने क्या किसी तरह के संकेत दिए कि नहीं दिल्ली की लड़की के साथ बहुत गलत हुआ है तो हम भाजपा की तरफ से उनकी मदद करना चाहेंगे? नहीं, वो सिर्फ और सिर्फ दीपिका पादुकोण को टुकड़े टुकड़े गैंग के सदस्य बताने के लिए गृह मंत्री जी बने हैं, यही कहा जा सकता है ना, क्योंकि महिलाओं की मदद के बारे में तो बीजेपी से दूर दूर तक कुछ आ, उम्मीद की नहीं जा सकती है सीधे तौर पर। इसीलिए शायद देखिए अंजलि के केस को भी घुमाया फिराया जा रहा है। अभी तक की मैं बात करूं दोस्तों, टिल डेट अभी तक के टाइम की अगर बात करूं तो आप वो पूरा मामला उठाकर देख लीजिए और इस मामले में एक के बाद एक खुलासे जिस तरह से हो रहे हैं, जिस तरह से पुलिस की थ्योरी जो है वो बेपर्दा हो रही है, साफ तौर पर उससे पता चल सकता है कि मामले को दबाने का कितना प्रयास किया जा रहा है। लेकिन फिर भी परिवार की तरफ मदद करने के लिए कोई नहीं निहार रहा है, ये मैं दोबारा कह रही हूं। और वो काम करके दिखाया शाहरुख खान ने, जिनको ये जो ट्रोलर्स गैंग है, ये जो दो रुपल्ली गैंग है, ये लगातार बॉयकॉट करने का ट्रेंड चला रही है, लगातार उनकी फिल्म का विरोध करने का ट्रेंड चला रही है कि पठान को बॉयकॉट करो, पठान को कोई नहीं देखने जाएगा, इस बात का इस बात को बोला जा रहा है। तो अब आप समझिए कि असल मायनों में किंग खान कौन है, असल मायनों में राजा कौन है जो मदद कर रहे हैं। अब आप एक बात सोचिए दोस्तों कि बॉलीवुड के बादशाह अंजलि के परिवार की मदद करेंगे, जिसका मामला शायद अगर देखिए सुर्खियों में नहीं आता तो पता भी नहीं चलता कि उस लड़की के साथ क्या हुआ है। अगर उस मामले को उठाया ना जाता, अगर उस मामले को मीडिया कवरेज ना देती, तो शायद उस अंजलि को, उस लड़की को अभी तक देखिए जिस जितने भी खुलासे हुए हैं वो शायद उसके मामले में खुलासे नहीं हो पाते। अब उस मामले में शाहरुख खान ने सामने से आकर मदद की है दोस्तों, और इस बात को लेकर शाहरुख खान की तारीफ हो रही है। शाहरुख खान को असल जिंदगी में भी किंग खान बताया जा रहा है। किस किस ने क्या क्या प्रतिक्रिया दी है, मैं एक के बाद एक आपको वो ट्वीट्स दिखा देती हूँ। शादाब लिखते हैं सबसे पहले कि शाहरुख खान को दुनिया यूं ही इतना प्यार नहीं करती। शाहरुख भी उन कलाकारों में से है जो जरूरतमंदों की मदद करने में कभी भी पीछे नहीं हटते। उनकी मीर फाउंडेशन है, लेकिन उसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। बॉयकॉट गैंग तो नाम शाहरुख खान होने की वजह से उनके पीछे पड़ा रहता है। तो ये एक यूजर ने लिखा जिसका ट्वीट इस वक्त आपकी स्क्रीन पर था दोस्तों। इनके अलावा और भी कई यूजर्स ने ट्वीट किए हैं। आरिफ खान के नाम के यूजर लिखते हैं कि शाहरुख खान के मीर फाउंडेशन ने दिल्ली के कंझावला केस में लड़की की फैमिली की फाइनेंशियल हेल्प की। ये बात खुद लड़की के मामा ने मीडिया पर बताया है, लेकिन कितने पैसे भेजे ये बताने से इनकार किया। तो जैसा मैंने आपको बताया दोस्तों कि राशि कितनी मुहैया करवाई गई है उस बारे में जानकारी नहीं दी गई है। वहीं अंसारी वसीम कासिम लिखते हैं कि शाहरुख खान के एनजीओ ने की अंजलि के परिवार की आर्थिक मदद, मीर फाउंडेशन ने परिवार को दान दी अज्ञात राशि। पता नहीं बॉयकॉट गैंग इस खबर को कैसे सहन कर पाएगी। इनके बाद जाकिर अली त्यागी क्या लिखते हैं दोस्तों, पत्रकार हैं, ये लिखते हैं सीधे तौर पर कि शाहरुख खान बॉलीवुड में ही नहीं बल्कि असल जिंदगी में भी किंग है। दिल्ली में दरिंदों ने अंजलि नाम की लड़की को 8 किलोमीटर तक कार से घसीट कर मार दिया। वो घर में इकलौती कमाने वाली थी। ऐसे में शाहरुख खान के मीर फाउंडेशन ने उसके परिजनों को बड़ी राशि डोनेट की है जो कि उसके परिवार के लिए मददगार साबित होगी। तो देखिए सीधे तौर पर यहाँ शाहरुख खान की तारीफ की जा रही है, शाहरुख खान के फाउंडेशन मीर फाउंडेशन की तारीफ की जा रही है। और अगर मैं मीर फाउंडेशन की दोस्तों बात करूं तो मीर फाउंडेशन के लिए कहा जाता है कि ये एक ऐसा फाउंडेशन है जो कि गरीबों की मदद के लिए, बच्चे बुजुर्गों की मदद के लिए, आ, महिलाओं की मदद के लिए खासकर जाना जाता है। देखिए, शाहरुख खान की मीर फाउंडेशन की शुरुआत जरूरतमंदों की मदद के लिए की गई थी और इस फाउंडेशन में महिला सशक्तिकरण पर भी काम होता है। इस फाउंडेशन का नाम जो है शाहरुख खान के पिता मीर ताज मोहम्मद के नाम पर रखा गया था। अब सोचिए कि एक फाउंडेशन के जरिए शाहरुख खान ने इतने बड़े केस में मदद कर भी दी और कितनी राशि की मदद की है इस बात का खुलासा भी नहीं होने दिया। यही दरियादिली होती है जो एक अभिनेता में बार-बार नजर आती है, लेकिन बावजूद इसके जो लोग इस देश को बर्बाद करने में लगे हुए हैं वो इस देश का नाम रोशन करने वालों से जलेंगे ही और इस तरह से जिस तरह से बॉयकॉट किया जा रहा है पठान फिल्म को, वो बॉयकॉट ट्रेंड चलाएंगे ही। हालांकि वो पता चल जाएगा दोस्तों जब फिल्म आएगी और फिल्म के थिएटर जो है वो हाउसफुल होंगे कि नहीं होंगे। जिस तरह से क्रेज अभी पठान के लिए नजर आ रहा है, ऐसा लग रहा है कि वहां पर भी इन, अ, अ, दो रुपल्ली गैंग को करारा झटका लगने वाला है, करारा तमाचा पड़ने वाला है दोस्तों। बहरहाल इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको ये पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी ही खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।